नमस्कार साथियों, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म डेफिनेशंस और बाकी रह गई थी इससे पहले वाले लेक्चर की, उसके बारे में अब चर्चा करते हैं, आज चर्चा करते हैं। चलिए हम बात करें सबसे पहले Mesoyogik. ठीक है, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और अपने साथियों से चर्चा करना। चलिए ऐसे ही हम आपके लिए केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंट टॉपिक के वीडियो अवेलेबल करवाते रहेंगे। जय हो। Mesoyogik क्या होते हैं, Mesoyogik है ना, Mesoyogik क्या होते हैं। अब भाई साहब आपको ये दोनों कंपाउंड दिख रहे हैं ना, ठीक है, तो <coughs> इस कंपाउंड के लिए शर्त क्या है, दो किरेल केंद्र होते हैं। कितने किरेल केंद्र होते हैं, दो। एक तो भाई साहब ये किरेल केंद्र है और दूसरा किरेल केंद्र ये ये है। समझ में आया ना। किरेल केंद्र किसको कहते हैं, जैसे कि ये बात करूं कि इस कार्बन से चारों डिफरेंट समूह जुड़े हुए हैं। कौन कौन से, एक तरफ OH है, एक तरफ सी डबल ओ एच है, एक तरफ एच है और एक तरफ ये ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो ये वाला कार्बन कौन सा कार्बन हो गया, किरेल कार्बन हो गया। ऐसे ही मेरी बात सुनना, ऐसे ही ये वाला कार्बन जो है ये वाला भी किरेल कार्बन है। क्यों किरेल कार्बन है, इससे एक OH जुड़ा हुआ है, एक तरफ एच और एक तरफ सी डबल ओ एच और एक तरफ ये पूरा ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो ये वाला कार्बन भी किरेल कार्बन हो गया। दोनों कार्बन क्या है, किरेल कार्बन हो गया। समझ में आ गया यहाँ तक। ऐसे ही इसमें भी ये कार्बन भी किरेल कार्बन है और ये वाला भी किरेल कार्बन है। तो दो किरेल केंद्र विद्यमान है इन दोनों कंपाउंड में, ठीक है। <coughs> अब दो किरेल केंद्र विद्यमान है, बढ़िया बात है, दो किरेल केंद्र विद्यमान है। फिर भी अपन इस कंपाउंड को यहाँ से सिमेट्री लग रही है, क्या लग रही है यहाँ पे, सिमेट्री, प्लेन ऑफ सिमेट्री लगेगी यहाँ से। अब इसको उठाकर यहाँ पर रखेंगे तो अध्यारोपित नहीं होगा। अध्यारोपित नहीं होगा मतलब कोई भी कंपाउंड दूसरे कंपाउंड को दबाएगा नहीं, मतलब उसको ऊपर रखने पर पीछे वाले एटम ना दिखे तो वो होगा अध्यारोपित। तो ये क्या कंडीशन है, अनअध्यारोपित। कौन सी कंडीशन है, अनअध्यारोपित। ऐसे ही इसमें भी यहाँ पर ये मिरर इमेज बन रही है, ये अनअध्यारोपित है। तो Mesoyogik वह प्रकाशी समावयवी होते हैं जिसमें दो किरेल केंद्र विद्यमान है, है ना, दो किरेल केंद्र विद्यमान है होते हुए भी अणु अपने दर्पण प्रतिबिंबों पर अध्यारोपित नहीं होते हैं। इसमें सममिति का तल होता है। कौन सा तल होता है, सममिति, प्लेन ऑफ सिमेट्री होता है। तथा कम से कम दो किरेल केंद्र होते हैं, जैसे मिसोटार्टरिक अम्ल और meso meso two three dibromobutane, meso two three dibromobutane है। इन कंपाउंड को क्या कहेंगे, ऐसे कंपाउंड्स को अपन क्या कहते हैं, Mesoyogik कहते हैं, मेसो कंपाउंड्स कहते हैं। मेरी बात आपको समझ में आई होगी और समझ में आ गया होगा। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, बहुत सिंपल सिंपल है। चलिए आगे बात करें। ये वाला बड़े मज़ेदार क्वेश्चन है यार, थ्रियोन एरिथ्रो, थ्रियो एरिथ्रो।
अब थ्रियो किसे कहते हैं और एरिथ्रो किसे कहते हैं? किसी भी कंपाउंड का नामकरण करते हैं, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर करते हैं, या जो भी कंपाउंड का नाम होता है वो तो आप जानते होंगे। अब बात करें कि थ्रियो क्यों, क्यों बोले और एरिथ्रो क्यों बोले, तो इसका रीज़न मैं बताता हूं आपको। अब यदि किसी कंपाउंड में भाई साहब, जैसे कि ये असममित कार्बन एटम है, एक ये है भाई साहब, एक ये है, ठीक है, इन असममित कार्बन एटम में क्या पोजीशन देखेंगे, यदि ये जो ग्रुप है एक दूसरे के अपोजिट हो, सेम साइड मतलब ये सेम साइड एक दूसरे की अपोजिट साइड में है, ठीक है, कबड्डी खेल रहे हैं ये, है ना, एक दूसरे के अपोजिट साइड में, तो उस कंपाउंड के नाम के पहले क्या लगाएंगे, थ्री ओ। अपोजिट साइड में है तो उस कंपाउंड के नाम के पहले क्या लगाएंगे, थ्री ओ। और यदि सेम साइड में है ये O C H three, O C H three same side में, ये भी किरेल कार्बन है, यहाँ पर भी किरेल कार्बन होगा, तो इस कंपाउंड के नाम के पहले क्या लगाऊंगा, एरिथ्रो, एरिथ्रो लगाऊंगा, एरिथ्रो उपसर्ग लगाते हैं। तो इतनी सी तो बात है कि थ्रियो एवं एरिथ्रो उपसर्ग या थ्रियो एवं एरिथ्रो डाई स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं। तो दो भिन्न किरेल केंद्र, एक केंद्र ये, एक केंद्र ये, दो भिन्न किरेल केंद्रों या भिन्न असमित कार्बन परमाणु, असमित कार्बन परमाणु ये भी है और ये भी है, क्यों? क्योंकि इसकी चारों वैलेंसी डिफरेंट एटम से जुड़ी हुई है, है ना। फिशर प्रक्षेप सूत्र में क्या होता है, इस टाइप की लाइनें खींचते हैं ना, तो इसको कहते हैं फिशर प्रक्षेप सूत्र। तो दो भिन्न किरेल केंद्रों या भिन्न असमित कार्बन परमाणु युक्त फिशर प्रक्षेप सूत्र में जब समान समूह एक ही ओर हो, समान समूह एक ही ओर हो, तब अणु के नाम के पहले क्या लगाऊंगा, एरिथ्रो, एरिथ्रो। और यदि विपरीत पक्षों में हो तो थ्रियो उपसर्ग लगाते हैं। ये भिन्न किरेल केंद्र आवश्यक नहीं है, है ना, ये किरेल केंद्र आवश्यक नहीं कि पास पास में हो, एक छोड़ के भी आ सकता है, क्या फर्क पड़ रहा है, एक छोड़कर भी आ सकता है। अगर दोनों क्लोरीन इस साइड में होते हैं तो क्या कहता मैं, एरिथ्रो, ठीक है। और ये दोनों जरूरी नहीं, ये कार्बन यहाँ होता तो भी कोई दिक्कत नहीं, और एक छोड़कर भी आ गया तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यही बात कह रही है, यही बात कह रही कि ये भिन्न किरेल केंद्र आवश्यक नहीं कि वे निकटवर्ती कार्बन परमाणु पर ही हो, वे भिन्न कार्बन परमाणु पर भी हो तो चलेगा। उदाहरण थ्री ओ थ्री ओ, ये थ्री ओ थ्री फेनिल, इधर से नंबरिंग कर एक दो तीन, three O three phenyl two three dichloro propanoic acid नाम है इसका। अम्ल को फिशर प्रक्षेप सूत्र ए के द्वारा प्रदर्शित किया गया है। ये फिशर प्रक्षेप सूत्र ए द्वारा प्रदर्शित किया गया है। मेरी बात समझे? समझ गए होंगे, समझदार बच्चे हैं, बीएससी वाले बच्चे हैं, आपको तो वीडियो समझ में आते होंगे, ग्यारहवीं वाले बारहवीं वालों को कम समझ में आए, लेकिन आप तो समझदार हो, मोबाइल चलाते हो रात दिन। जय हो।
देखो थ्रियो रूप में, इस रूप में दो समान क्लोरीन प्रतिस्थापित जो कि दो और तीसरी पोजीशन पर है, है ना। ये तो मैंने सी ऐसे ही लिख दिया, बाकी यहाँ पर जो है मतलब फिशर प्रक्षेप सूत्र में सिर्फ लाइनें खींची रहती है, लाइनें ऐसे, और अंडरस्टूड रहेगी जहाँ पर क्रॉस कर रही है उस जगह कार्बन परमाणु प्रेजेंट है, बस। इस रूप में दो समान क्लोरीन प्रतिस्थापित जो कि दो और तीन स्थान पर हैं, बढ़िया बात है, विपरीत पार्श्वों में स्थित है, एक दूसरे के विपरीत पक्षों में उपस्थित है। इस प्रकार बी के समान प्रतिस्थापी methoxy O C H three same side में है, जो कि दो और चार स्थान पर स्थित है, तो एक ही पार्श्व में, एक ही साइड में है, पार्श्व मतलब साइड में, इसलिए यह एरिथ्रो समायवी है। थ्रियो युगल प्रतिबिंब होते हैं, क्या होते हैं? युगल प्रतिबिंबी होते हैं, युगल प्रतिबिंबी होते हैं क्योंकि वे एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते हैं। डाइक्लोरोसक्सिनिक अम्ल में थ्रियो और एरिथ्रो समायवी नीचे दर्शाए गए, देख लेते हैं इनको भी। इनमें से थ्रियो समायवी ध्रुवण गुणक है। डाइक्लोरोसक्सिनिक एसिड, जय हो। डाइक्लोरोसक्सिनिक अम्ल के थ्रियो और एरिथ्रो समायवी नीचे दर्शाए गए, इनमें से थ्रियो समायवी ध्रुवण गुणक है। थ्रियो क्या है? ध्रुवण गुणक होगा, बढ़िया बात है। थ्रियो मतलब अपोजिट, एरिथ्रो मतलब एक दूसरे के, एरिथ्रो मतलब सेम साइड में, ठीक है। अब देखो ये कौन सा कंपाउंड है? थ्रियो। थ्रियो क्यों है? क्योंकि इसके अपोजिट साइड में क्लोरीन जुड़े हुए हैं। ये भी थ्रियो होगा, ध्रुवण गुणक, थ्रियो है ध्रुवण गुणक है भाई साहब। ये है भाई साहब एरिथ्रो, दोनों क्लोरीन सेम साइड में जुड़े हुए, एरिथ्रो तो एरिथ्रो है तो ध्रुवण अगुणक हो गया। ये भी एरिथ्रो हो गया, सेम साइड में क्लोरीन है, एरिथ्रो ध्रुवण अगुणक, जय हो। तो थ्रियो और एरिथ्रो मारे हिसाब थी आपने समझ में आ गई वेगा कि थ्रियो कणी ने केवे और एरिथ्रो किसको कहते हैं। यहाँ तक बेटा जी समझ में आ गई। <clears throat> हम्म, आगे बढ़े, स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, इतने अच्छी तरह से फोकट में कोई पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा आपको। अब एक डेफिनेशन है भाई साहब, ये भी बड़ी मस्त डेफिनेशन है, नोट करो। स्टीरियोजेनिक सेंटर, StereogenicKendra, नोट करो, नोट करो, जल्दी नोट करो। हाँ, तो अपन किरेल सेंटर देख ही रहे थे, किरेल कार्बन परमाणु भी देख ही रहे थे कि कौन सा किरेल कार्बन होता है जिसकी चारों वैलेंसी डिफरेंट डिफरेंट हो, उसे अपन किरेल कार्बन कहते हैं। यहाँ तक तो हमने देख ही लिया था भाई साहब। अब स्टीरियोजेनिक सेंटर किसे कहते हैं? तो वही तो है किरेल सेंटर, एक स्टीरियोजेनिक सेंटर। बेटा जी ये किरेल कार्बन है, क्यों कार्बन है? क्योंकि इसकी चारों वैलेंसी डिफरेंट है, एच है, इधर सी एच थ्री है, ये सी डबल ओ एच और ये एच है, ओ एच है। अरे अणिनेज तो कहवे है StereogenicKendra, अणी सीनेज, अणी में स्टीरियोजेनिक सेंटर दो है, एक तो ये है ना एक यो है, दो स्टीरियोजेनिक सेंटर है, अण में एक स्टीरियोजेनिक सेंटर है मतलब केंद्र है। तो कार्बनिक अणुओं के वे केंद्र जिसके कारण उसके प्रकाशी समावी संभव है। क्या समावी? प्रकाशी समावी संभव है, ऑप्टिकली आइसोमर्स।
StereogenicKendra के वे है, ये केंद्र प्राय किरेल कार्बन परमाणु होते हैं। ये केंद्र कौन से थे, वही बात आ गई ना, मैं कह रहा था वही कि ये केंद्र प्राय किरेल कार्बन परमाणु होते हैं। बढ़िया बात है। लैक्टिक अम्ल में एक StereogenicKendra है और टार्टरिक अम्ल में दो है। समझ में आएगी कतरा है में दो, एक तो यो है ने एक यो है, दो StereogenicKendra है या दो किरेल केंद्र है, यूं भी कह दो तो भी चलेगा। इन्हें निम्न सूत्र से तारांकित किया गया है। बढ़िया बात है। यदि किसी यौगिक में विभिन्न स्टीरियोजेनिक केंद्रों या असममित कार्बन परमाणुओं की संख्या n हो तो उसके कुल ध्रुवण घूर्णक रूपों की संख्या भी क्या होगी, टू एन होगी, टू एन होगी। मतलब ध्रुवण घूर्णक केंद्रों क्या दे रखा है, यदि किसी यौगिक में विभिन्न स्टीरियोजेनिक केंद्रों या असमित कार्बन परमाणु की संख्या n है, जितने असमित कार्बन परमाणु की संख्या n हो तो उसके कुल ध्रुवण घूर्णक रूपों की संख्या, कितने ध्रुवण घूर्णक रूप होंगे उसकी संख्या क्या होगी, टू एन। तो जैसे ग्लूकोज की बात करें तो ग्लूकोज में टू की पावर क्या लिखूँ मैं, टू की पावर चार सेंटर होते हैं तो टू की पावर फोर, तो two into two into two into two, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह होंगे उसके ध्रुवण घूर्णक रूप ग्लूकोज के। अणिका कतरा होगा, टू की पावर टू लिखा में, टू की पावर टू, तो कि क्या लिखे, टू इंटू टू, तो कितने होंगे, चार इसके जो है ध्रुवण घूर्णक रूप होंगे। अणिका कतरा आएगा, टू की पावर एक, तो कितने होंगे इसके दो ही रूप होंगे, कितने ध्रुवण घूर्णक दो ही रूप होंगे, एक में उस साइड में और एक, एक में ओ एच उस साइड में आ जाएगा, मतलब सी, ये एच, ये ओ एच और ये सी डबल ओ एच और ये सी एच थ्री, तो इसके तो अपने को दो ही रूप मिले, इसके चार मिलेंगे, ग्लूकोज के सोलह मिलेंगे। चलो वो आगे की बात है, लेकिन अभी समझ में आ गया कि StereogenicKendra क्या होते हैं। पढ़ो तो बहुत ईजी है, पढ़ाई पढ़ाई होती है, है ना, पेपर न सरल होता है न कठिन होता है, जो पढ़ लेता है उसके लिए। जैसे कि आपके एग्जाम में से इनमें से कोई डेफिनेशन आ गई, आपको अच्छे से याद है, क्या कहोगे, पेपर सरल आया था भैया। आपको याद नहीं है क्या कहोगे, पेपर कठिन आया था, यही बात करेंगे ना अपन, तो अच्छे से याद कीजिए। चलिए, तो आज जो है मैंने ये जो डेफिनेशन से करवाई, चलो यहाँ तक हो गया, बढ़िया बढ़िया चीज़ें करवाई मैंने, मस्त मस्त चीज़ें। थ्रियो एरिथ्रो याद हो गया होगा आपको, StereogenicKendra याद हो गया होगा, और ये mesocompound याद हो गया होगा, और इससे पहले मैंने ये सारी चीज़ें करवाई थी इससे पहले वाले वीडियो में। तो भैया ये जो है अच्छे से कीजिएगा याद, अच्छे से पढ़िएगा। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। बीएससी का, बीएससी का फंडा ये होता है, बीएससी में प्रोफेसर तो कॉपी चेक करते हैं, तो आप जो है अच्छे से लिख के आए, उनको सामने वाले को बेवकूफ़ न बनाए, व्यवस्थित तरीके से आप लिखोगे, क्योंकि कॉपी चेकर की जो निगाह जो जाती ना, वो डायरेक्ट गलती पर जाती है। आपने सही लिखा वो तो ठीक है, उस पर तो जाएगी सही, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन गलती पर बहुत जल्दी निगाह टिकती है, है ना। दुनिया को गलती बहुत जल्दी एक्सेप्ट होती है। जैसे कि मैं बताऊं, यहाँ पर ये पूरा वाइट बोर्ड है, यहाँ पर मैंने लगा दिया क्या दिख रहा है आपको? सिर्फ एक काला डॉट दिख रहा है। तो दुनिया को गलती सबसे दिखती है, अच्छा ये कम दिखते हैं, पहले गलती दिखती है। एक ब्लैंक पेपर दिया हुआ है, इस पर आप कुछ भी लिख सकते हो, अच्छी चीज़ें लिख सकते हो, लेकिन ये डॉट हमेशा दिखता रहता है। ये होता है लाइफ में। तो साथियों अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा, समय आपके पास कम है। और BSc first year के वीडियोस की मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा, उस प्लेलिस्ट से आपको मैक्सिमम जो टॉपिक है मैं देख रहा हूँ BSc first year के क्या-क्या टॉपिक है, क्या-क्या आपके सिलेबस में है, वही आपको अच्छे से याद करना। ऐसा कुछ नहीं है, कुछ बच्चों को लगता है कि हम राजस्थान यूनिवर्सिटी, यूपी में कौन सी यूनिवर्सिटी, एमपी में कौन सी यूनिवर्सिटी, कौन सी भी यूनिवर्सिटी है, आपको mesocompound जो मैंने पढ़ाया वही तो पढ़ाएंगे, क्या अलग पढ़ाएंगे भैया। Threoanderythroisomer चाहे आप दिल्ली पढ़ोगे, राजस्थान में जयपुर पढ़ोगे, वहाँ है तो है वही है ना, अलग तो कोई चीज़ नहीं है। केमिस्ट्री तो फार्मूला तो वही है। तो आप कहीं से भी पढ़ो, आप ज्ञान बटोरिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। अच्छे से पढ़ाई करोगे तो आपको निश्चित ही, अ, बेनिफिट मिलेगा, सफलता मिलेगी, आपके जो है ग्रेजुएशन होने में आसानी रहेगी, आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा, पेपर देने जाओगे तो मेहनत करोगे, और जब मेहनत नहीं करोगे तो कॉन्फिडेंस भी नहीं रहेगा, मज़ा भी नहीं आएगा। चलिए साथियों, वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, धन्यवाद, जय हिंद।